नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MSP Creators Hub की एक और नई वीडियो में। पिछले वीडियो पर इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज की वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं rajasthan के बीकानेर ज़िले की एक तहसील के बारे में जिसका नाम है lunkaransar. lunkaransar कस्बा या फिर तहसील के रूप में बहुत ही बीकानेर में प्रसिद्ध जगह है और आज की वीडियो के अंदर हम इसी के बारे में जानने चाहते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप lunkaransar से हैं, बीकानेर से हैं या फिर rajasthan से ही हैं तो वीडियो को शेयर करके आगे ज़रूर बढ़ाइएगा। आपके rajasthan और आपकी जगह की वीडियोस आगे जानी बहुत ही ज़रूरी है और धीरे-धीरे आप और हम मिलके कुछ ना कुछ नया ही सीख रहे हैं। वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक बार ज़रूर से देखिए कि हमारे चैनल पर आपको किस तरह का कंटेंट मिलता है। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब कर देना, नहीं तो जो आपकी इच्छा हो वो देखिए। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बीकानेर ज़िले के महाराजा बीकाजी के सबसे छोटे बेटे राव lunkaransar के नाम पर इस शहर को बसाया गया था। lunkaransar को lunkaransar आदि कई नामों से जाना जाता है, लेकिन lunkaransar शहर rajasthan के बीकानेर ज़िले में स्थित एक तहसील है। lunkaransar में मूंगफली की खेती बहुत की जाती है, इसी कारण lunkaransar को rajasthan का राजकोट कहा जाता है। साथ में lunkaransar में खारे पानी की एक झील भी है। lunkaransar का lunkaransar नाम कैसे पड़ा ये जानते हैं। कुछ मान्यता के अनुसार इस शहर को बसाने वाले शासक का नाम लूणकरण था, इसलिए राव लूण-, लूणकरण के नाम पर इसको lunkaransar कहा जाने लगा। एक अन्य प्रचलित मान्यता यह है कि lunkaransar झील से नमक निकाला जाता है और नमक को राजस्थानी भाषा में लूण कहते हैं, तो इसीलिए इस जगह का नाम lunkaransar पड़ा है। दोस्तों, वीडियो के अंदर अगर आपको कहीं भी लगे कि इस कस्बे का नाम मैंने थोड़ा सा भी गलत लिया है तो इसके लिए बहुत ही क्षमा प्रार्थी हूँ, क्योंकि lunkaransar नाम थोड़ा जबान को फंबल करने वाला है। बीकानेर शहर से lunkaransar कस्बा बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर है, जो कि राष्ट्रीय राजमार्ग 62 पर बीकानेर से पूर्व की तरफ बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है। आसपास काफ़ी संख्या में गांव हैं, जिसमें हंसेरा, रोजा, फूलदेसर, काकड़वाला, नाथवाना, मलकीसर, पांडुसर, धीरेरा स्टेशन, धीरेरा गांव, कालू आदि शामिल हैं। जगह राजकीय आदर्श उच्च माध्यमिक विद्यालय भी है, जिसमें दसवीं के बाद स्टूडेंट साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स की पढ़ाई कर सकते हैं। कस्बे के अंदर राजकीय कॉलेज lunkaransar की सुविधा भी है, जिससे यहाँ के स्टूडेंट्स को स्कूल के बाद की पढ़ाई करने का अवसर अपने कस्बे में ही मिल जाता है। यहाँ पर गुरुद्वारा, मस्जिद, मंदिर भी है, जहाँ पर अलग-अलग धर्मों के स्थानीय लोग अपने अपने ईश्वर को याद करते हैं। rajasthan राज्य में lunkaransar झील सांभर झील के बाद खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। झील से अभी वर्तमान में नमक नहीं निकाला जाता है, लेकिन पहले के समय में काफ़ी नमक निकाला जाता था।
lunkaransar झील में 1200 से अधिक प्रजाति के पक्षी निवास करते हैं। सर्दियों के मौसम में lunkaransar झील में काफ़ी अलग अलग प्रजाति के पक्षी आते हैं, जिससे lunkaransar के स्थानीय लोगों का ध्यान आकर्षित करते हैं। सर्दियों के मौसम में lunkaransar झील में साइबेरियन कुर्जा आती है, क्योंकि सर्दियों के मौसम में साइबेरिया के बहुत अधिक हो जाती है और वहाँ पर जो कुर्जा नामक पक्षी होती है साइबेरिया से lunkaransar झील की तरफ पलायन करती है। भारत के अन्य जगहों में भी सर्दियों के मौसम में कुर्जा ठहरती है। कुर्जा की साइबेरियन सारस भी कहा जाता है। दोस्तों, rajasthan में सबसे ज़्यादा मूंगफली का उत्पादन lunkaransar में ही होता है। इस कारण lunkaransar rajasthan का राजकोट भी माना जाता है। lunkaransar कस्बे में धान मंडी की सुविधा भी है। किसान अपना सामान आसानी से बेच सकते हैं। जैतून से निकालने की पहली रिफाइनरी lunkaransar में ही है। lunkaransar रेलवे स्टेशन आसपास के स्थानीय लोगों के लिए बहुत ही सुविधाजनक है, क्योंकि रेलवे बीकानेर और भटिंडा शहर को जोड़ता है। lunkaransar में काफ़ी सारी एक्सप्रेस ट्रेनें भी रुकती हैं, जिससे यात्रीगण ट्रेन की सवारी आसानी से कर सकते हैं। इसके साथ ही lunkaransar से बसों की सुविधा भी है, जो rajasthan के साथ साथ ही बाहर के मुख्य शहरों के साथ जुड़ी हुई है। इसलिए यहाँ पर पर्यटन का कोई भी ऐसा मसला नहीं आता, सब लोग आसानी से lunkaransar पहुँच सकते हैं। तो दोस्तों, बीकानेर शहर की तहसील lunkaransar के बारे में आज की ये वीडियो आपको पसंद ज़रूर आई होगी, कुछ ना कुछ नया जानने को ही मिला होगा। अगर आप इसी कस्बे से हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने शहर में शेयर कीजिए और बाहर तक भी पहुँचाइए। वीडियो के अंदर अगर कोई बात lunkaransar के बारे में छूट गई है तो कमेंट के अंदर हमें वो बताइए और हमें हमारी गलतियों का एहसास करा के और बेहतर बनने का ज़रूर मौका दीजिए। हम भी गलती कर सकते हैं, तो अगर कुछ छूट गया है तो उस पर गुस्सा ना होकर उसको हमें बताइए, ताकि हम उस पर बाकी बिल्कुल काम करके और वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर इसकी विस्तृत जानकारी दे देंगे। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा और उनके साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। किसी भी तरह की हमसे गलती हुई हो और कोई वीडियो का आपको सुधार का सुझाव देना हो तो कमेंट बॉक्स के अंदर लिख दीजिए, ताकि हम उस पर काम करके और बेहतर बनने का प्रयास करें। ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए MSP Creators Hub को अभी सब्सक्राइब कीजिए।